आप सभी को फिर से वेलकम मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं NIELIT से, मतलब National Institute of Electronic and Information Technology से बहुत सारे पोस्ट निकल के आए हैं। आज इसके रिलेटेड आज हम बात करने वाले हैं क्या क्या पोस्ट है और क्या क्या एजुकेशन क्वालिफिकेशन है, यहाँ पे एक्सपीरियंस क्या बोला गया है, एज लिमिट क्या बोला बोला गया है और सिलेक्शन प्रोसेस क्या है। आज इस वाले वीडियो पे सब कुछ डिस्कस करने वाले हैं। जिसने भी फर्स्ट से लेके शुरू से लेके एंड तक इस वाले वीडियो को देख लेना, वो पूरा समझ जाएगा कि कैसे क्या करना है, कैसे एप्लीकेशन करना है, सब कुछ समझ जाएगा। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले ना दोस्तों, आप सभी से एक रिक्वेस्ट रहेगा कि जिसने भी अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना और अपने दोस्तों से भी चैनल का लिंक शेयर कर देना। उनको भी सबसे पहले गवर्नमेंट जॉब, प्राइवेट जॉब, मतलब हर एक जो जॉब नोटिफिकेशन निकल के आता है उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलने के लिए उनको भी बोल देना चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। ओके, यहाँ पे जो पोस्ट निकल के आया ना वो है ड्राफ्ट्समैन सी ग्रुप सी का है, उसके बाद लैब असिस्टेंट, उसके बाद lab assistant A, tradesman V, helper V. ये जितने भी पोस्ट है ना सारे ग्रुप सी का पोस्ट है। पे लेवल क्या है, लेवल फाइव है, उनतीस ट्वेंटी नाइन थाउजेंड टू हंड्रेड से नाइन्टी टू थाउजेंड थ्री हंड्रेड तक यहाँ पे पे स्केल बोला गया है। लैब असिस्टेंट बी का क्या है, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड फाइव हंड्रेड से एटी वन थाउजेंड वन हंड्रेड तक सैलरी का बात किया गया है। लैब असिस्टेंट ए 19,900 से लेके 63,200 तक, ट्रेडमैन के लिए 19,900 से लेके 63,200 तक। हेल्पर बी के लिए क्या बोला गया है, 18,000 से 56,900 तक। जो सीरियल नंबर ये है वन है, उसके लिए जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन बोला गया है वो मैट्रिक आपके पास होना चाहिए, plus ITI certificate, two years during having a stream mechanical, six year का यहाँ पे एप्लीकेशन चाहिए, गॉप्ट या पीएसयू या रेपुटेड लिमिटेड कंपनीज का सिक्स ईयर का एप्लीकेशन चाहिए। एज लिमिट क्या बोला है, twenty seven, written followed by a skill test. Lab assistant B के लिए यहाँ पे इंटर साइंस होना चाहिए और टू इयर्स का एक्सपीरियंस और सत्ताईस साल का यहाँ पर एज लिमिट बोला गया है। रिटन टेस्ट के द्वारा यह वाला सिलेक्शन होगा। लैब असिस्टेंट बी।
सॉरी, यहाँ पे और भी एक बोला गया है मैट्रिक और S L S S L C four years का एक्सपीरियंस होना चाहिए। यहाँ पे इंटर और मैट्रिक, यहाँ पे कोई साइंस के लिए कोई एक्सपीरियंस नहीं चाहिए और इसके लिए दो साल का एक्सपीरियंस चाहिए। सत्ताईस एज लिमिट ट्वेंटी सेवन बोला गया, रिटन टेस्ट के द्वारा ये वाला भी होगा। ट्रेडमैन बी के लिए क्या बोला है, मैट्रिक, ओके, टू साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, नील, यहाँ पे कोई एक्सपीरियंस नहीं चाहिए, सत्ताईस साल होना चाहिए, written followed by a skill test. Helper B matric होना चाहिए, ट्वेंटी सेवन है एज लिमिट और रिटन टेस्ट के द्वारा ये वाला एप्लीकेशन सिलेक्शन होगा, ठीक है। वैकेंसी जो रीजन बोला गया साउदर्न, नॉर्दर्न, उसके बाद वेस्टर्न, इसको आप एक बार चेकआउट कर लेना। इसके हिसाब से, रीजन के हिसाब से यहाँ पे वैकेंसीज वगैरह है, तो आप इसको चेकआउट कर लेना। यहाँ पे बोलने गया ना तो बहुत ज़्यादा मतलब लेंथी वीडियो हो जाएगा, आपको भी देखने में मज़ा नहीं आएगा क्योंकि बहुत टाइम लग जाएगा इसमें। तो इसको आप एक, एक बार चेकआउट ज़रूर कर लें। एज लिमिट तो मैंने ऑलरेडी बता दिया है। एस सी एस टी के लिए जो अपर एज लिमिट है उसको आप पता ही है, पाँच साल का रिलैक्सेशन रहता है। इसको आप हर हर गवर्नमेंट जॉब में मालूम ही है क्या रहता है। तो up to five years for S C S T candidates, up to three years in case of O B C, N C L, for ex serviceman as per rule, up to forty years age, forty five years for S C S T, for central government employee with three years regular and continuous service. Okay, place of post posting का क्या बोला गया है, the person selected may be posted anywhere India in the interest of the organisation. मतलब जिसको जो भी इस वाले जॉब के लिए सिलेक्ट होगा ना, वो इंडिया का, इंडिया में कहीं पे भी उसका पोस्टिंग हो सकता है। जो आप कैसे यहाँ पे एप्लीकेशन करेंगे, जिसको भी इंटरेस्ट है इसमें एप्लीकेशन करने के लिए, तो कैसे इंटरेस्ट होगा, ये जो वेबसाइट दिया गया है इस वाले वेबसाइट में आपको जाना है। नीचे डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूंगा, वहाँ से क्लिक करके डायरेक्टली जा सकते हो। यहाँ पे आपको जाना है और ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है और एक थर्टी फर्स्ट अक्टूबर तक ये वाला चलेगा। यहाँ पे मतलब ये लगभग दो तारीख से शुरू हुआ है और थर्टी फर्स्ट अक्टूबर तक चलेगा। इसके अंदर ही आपको एप्लीकेशन करना है। Thirty first October up to five thirty P M तक आप यहाँ पे एप्लीकेशन कर सकते हो, उसके बाद आप एप्लीकेशन नहीं कर सकते हो। S T S T women candidates और पी डब्ल्यू के लिए यहाँ पे कोई एप्लीकेशन फ़ी नहीं है, सिर्फ जनरल है और आधार के लिए दो सौ का यहाँ पे एप्लीकेशन फ़ी चाहिए। बाकी एस सी एस टी और वुमेन कैंडिडेट जो है उनके लिए कोई एप्लीकेशन फ़ी नहीं, सिर्फ जनरल वालों के लिए और ई डब्ल्यू एस के लिए यहाँ पे दो सौ का एप्लीकेशन फ़ी है।
यहाँ पे स्कीम ऑफ रिटन एग्जामिनेशन हर एक पोस्ट के लिए अलग अलग दिया गया है कि क्या रहेगा, इस पे सब्जेक्ट क्या है, कहाँ से आपको ये जो क्वेश्चन वगैरह आएगा ना कहाँ से आएगा, यहाँ पे बोला गया number of question, number of total marks यहाँ पे बोला गया है। तो इसको आप चेकआउट कर लेना, जिसको भी जिस वाले पोस्ट में एप्लीकेशन करना है उसके हिसाब से यहाँ पे देख लेना। सिटी ऑफ रिटन एग्जामिनेशन क्या बोला गया है, स्किल टेस्ट यहाँ पे अगरतला में होगा, बेंगलुरु में होगा, चंडीगढ़, चेन्नई, दिल्ली, गुवाहाटी, हैदराबाद, जयपुर, कोलकाता, मुंबई में भी यहाँ पे एग्जामिनेशन सेंटर है। बहुत सारे जगहों पे है इसका एग्जामिनेशन सेंटर। तो इंडिया में आप कहीं से भी यहाँ पे एप्लीकेशन कर सकते हो। ओके, और तो ज़्यादा कुछ यहाँ पे है नहीं। अगर फिर भी कोई प्रॉब्लम हुआ आपको एप्लीकेशन करने में तो मुझे कमेंट पे एक बार बता देना, मैं आपको हेल्प कर दूँगा और कमेंट का तो मैं रिप्लाई करता ही हूँ। फिर भी कोई भी कोई भी इशू हुआ इस वाले एप्लीकेशन के लिए तो मुझे कमेंट पे ज़रूर बता देना। Okay, thank you.